तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं एन सी ई आर टी कक्षा छठवीं की पृथ्वी हमारा आवास है के नाम से जो आपकी कक्षा छठवीं की बुक्स है उसे देख रहे हैं हम लोग। तो अभी तक इसमें चार चैप्टर खत्म कर चुके हैं मानचित्र तक। इसमें बात करने वाले हैं पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल के बारे में। ठीक है, पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। जैसा कि आप पहले अध्याय में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी एकमात्र ऐसा ग्रह है जहाँ जीवन है। मानव यहाँ जीवित रह सकता है क्योंकि जीवन के लिए आवश्यक तत्व भूमि, जल तथा हवा पृथ्वी पर मौजूद हैं। पृथ्वी की सतह ऐसी है कि जिसमें पर्यावरण के तीन महत्वपूर्ण घटक आपस में मिलते हैं तथा एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। पृथ्वी का ठोस भाग जिसे हम जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल कहते हैं। पृथ्वी का वह भाग जिस पर हम लोग रहते हैं ठोस होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? भूमंडल। गैसों की परत जो पृथ्वी की को चारों ओर से घेरती है उसे क्या कहते हैं? वायुमंडल। ठीक है, जहां ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा दूसरी गैसों गैसें पाई जाती हैं। इसमें पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है जिसे हम लोग जलमंडल कहते हैं। जलमंडल में जल की सभी अवस्था अवस्थाएं जैसे बर्फ, जल एवं जलवाष्प सम्मिलित हैं। जीवमंडल एक सीमित क्षेत्र है जहां स्थल, जल एवं हवा एक साथ मिलते हैं, जहां सभी प्रकार के जीवन पाए जाते हैं। याद रखिए, यहाँ समझाने की कोशिश क्या की गई है, भूमंडल बहुत ही साधारण शब्दों में समझा दिया गया। इसी लिए बोलता हूं मैं कि जो भी आपकी कक्षा आठवीं तक की एन सी ई आर टी books हैं बहुत ही सिंपल शब्दों में लिखी गई हैं और आपके बहुत ही साधारण शब्दों में कॉन्सेप्ट क्लियर कर देती हैं। ज़्यादा रटने की इसमें जरूरत नहीं होती है, ना ही ज़्यादा टेंशन लेने की। अब यहाँ देखिए, पृथ्वी का ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं, पृथ्वी का जिस वह भाग जिस पर हम रहते हैं, ठोस जो भाग है उसे क्या कहते हैं? भूमंडल। अब वायुमंडल किसे कहते हैं? गैसें की परतें जो पृथ्वी को चारों ओर से घेरी हुई है, जो घेरे हुए हैं वो उसे वायुमंडल कहते हैं। ठीक है, पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है, आप सभी को पता होगा, उसे हम लोग जलमंडल कहते हैं। ठीक है, ग्रीक भाषा में लिथास का अर्थ होता है पत्थर, एटमास का अर्थ होता है बाष्प, ह्यूडर का अर्थ होता है जल, वायुमास का अर्थ होता है जीवन। ठीक, भूमंडल क्या कहना है भूमंडल के बारे में। पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहा जाता है। यह भूपट्टी भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों का बना होता है, जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। पृथ्वी की सतह को दो मुख्य भागों में बांटा जा सकता है। पृथ्वी की सतह को दो मुख्य भागों में बांटा जा सकता है। बड़े स्थलीय भूभागों को महाद्वीप के नाम से जाना जाता है तथा बड़े जलाशय को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है।
विश्व के सभी महासागर आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। विश्व के मानचित्र को समुद्र जल का तल सभी जगह समान होता है। स्थल की ऊंचाई को समुद्र तल से मापा जाता है, जिसे शून्य मापा माना जाता है। ये है आपका, देखिए, ये है आपका प्रशांत महासागर, ये आपका अटलांटिक महासागर, ठीक है, ये है आपका दक्षिणी महासागर, ये आपका अंटा अंटार्कटिका है, ठीक है, ये आपका आर्कटिक महासागर। ये सभी एक दूसरे से आपस में जुड़े हुए हैं। हम यहाँ आ गए हिंद महासागर, ठीक है, ये आपका प्रशांत महासागर फिर है। और महाद्वीप की बात करें तो एशिया है आपका, ठीक है, ये आपका यूरोप है, ये अफ्रीका है और ये ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, और यहाँ आपका उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका, ये अंटार्कटिका है, ठीक है, ये आपका एंडीज पर्वत, ये आपकी दक्षिणी अमेरिका में फैली हुई है और यहीं आपकी अमेजन नदी है। रॉकी पर्वत रॉकी पर्वत आपका कहाँ है? उत्तरी अमेरिका में। अपलेशियन पर्वत भी आपका उत्तरी अमेरिका में है। एटलस आपका दक्षिणी अमेरिका में है, सॉरी अफ्रीका में, सॉरी अफ्रीका में। सहारा मरुस्थल भी अफ्रीका में, नील नदी भी अफ्रीका में, और आल्पस आपका है यूरोप में। आल्पस कहाँ है? यूरोप में। हिमालय आपका ये है पर्वत भारत एशिया में है, ठीक है। कुछ देश ऐसे भी हैं जैसे आपका तुर्की हो, यूरोप, एशिया सॉरी रूस हो, ये यूरोप में भी कुछ इनका भाग आता है, कुछ एशिया में भी आता है, ठीक है। यहाँ याद रखिए, समुद्र जल का तल सभी जगह समान होता है। स्थल की ऊंचाई को समतल तल से मापा जाता है। कहाँ से? समुद्र तल से मापा जाता है, ठीक है, याद रखना। विश्व का सबसे ऊंचा विश्व का सबसे ऊंचा शिखर है आपका माउंट एवरेस्ट, समुद्र तल से आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर ऊंचा है। विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट है आपका, समुद्र तल से आठ हजार आठ सौ अड़तालीस मीटर है, सिक्किम में, सॉरी नेपाल में है, ठीक है। विश्व का सबसे गहरा भाग प्रशांत महासागर का मैरियाना गर्त है। सबसे ऊंचा भाग कौन सा है? Mount Everest. और विश्व का सबसे गहरा भाग कौन सा है?
मैरियाना गर्त जो आपकी प्रशांत महासागर में है, इसकी गहराई है ग्यारह हजार बाईस मीटर। क्या आपने कभी कल्पना की है कि समुद्र की गहराई पृथ्वी के सबसे ऊंचे भाग से इतनी अधिक भी हो सकती है? न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी तथा भारत के तेंजिंग नोर्गे शेरपा उनतीस मई उन्नीस सौ तिरपन को पृथ्वी के सबसे ऊंचे शिखर माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति थे। जापान की जुंको तबेई विश्व की पहली महिला थी जिसने सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को एवरेस्ट पर कदम रखा। बछेंद्री पाल भारत की पहली महिला जिसने तेईस मई उन्नीस सौ चौरासी को एवरेस्ट पर अपना कदम रखा था। ठीक है, ये पॉइंट है कुछ वन डे एग्जाम में इस तरह के पूछ लेते हैं, आपको भी जानकारी होना चाहिए। ठीक है, इंटरव्यू में पूछ लेते हैं। महाद्वीप, पृथ्वी पर सात प्रमुख महाद्वीप हैं, हम लोग देख चुके हैं। एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, ये सभी महाद्वीप हैं। ये विस्तृत जलराशि के द्वारा एक दूसरे से अलग हैं। महाद्वीप हैं आपके एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अंटा अंटार्कटिका। ठीक है, विश्व के मानचित्र को देखा हमने, इसमें पाए गए। एशिया, एशिया महाद्वीप विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। यह पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग में फैला हुआ है। यह महाद्वीप पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। कर्क रेखा उस महाद्वीप से होकर गुजरती है। कर्क रेखा एशिया महाद्वीप से होकर गुजरती है। एशिया के पश्चिम में यूराल पर्वत जो इसे यूरोप से अलग करता है। यूरोप एवं एशिया के संयुक्त भूभाग को यूरेशिया कहते हैं। यूरोप यूरोप एशिया से बहुत छोटा है। यह महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है। आर्कटिक वृत्त इस, इससे होकर गुजरता है। यह तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है। विश्व का मानचित्र को देखेंगे तो हम पता चलता है। ठीक है, याद रखना है आपको, पूछ कई बार पूछ चुका है क्वेश्चन वन डे एग्जाम में कि तीन तरफ से कौन सा महाद्वीप ऐसा है जो तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है, तो याद रखना है यूरोप। कौन सा? यूरोप। अफ्रीका, अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। विषुवत वृत्त जीरो डिग्री अक्षांश इस महाद्वीप के लगभग मध्य भाग से होकर गुजरती है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। आप याद रखना है आपको, यह एक ऐसा मात्र महाद्वीप है कि जिससे आपका होकर कर्क रेखा भी जाती है, विषुवत रेखा जाती है, मकर रेखा, तीनों रेखाएं गुजरती हैं। कहाँ से?
अफ्रीका महाद्वीप से, ठीक है। सहारा का रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है जो कि अफ्रीका में स्थित है। यह महाद्वीपों महाद्वीप चारों तरफ से समुद्रों एवं महासागरों से घिरा है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी अफ्रीका से होकर गुजरती है। अफ्रीका मानचित्र देखेंगे, देख ही लिया, एक बार और देख लीजिए, ठीक है। ये आपका प्रशांत महासागर है, एक रॉकी पर्वत है उत्तरी अमेरिका में, अपले अपलेशियन पर्वत है ये उत्तरी अमेरिका में ही। अमेजन नदी है आपकी दक्षिण अमेरिका में, और आपका एंडीज पर्वत है। ये आपकी कर्क रेखा है, ये विषुवत रेखा है, मकर रेखा, ये तीनों आपकी देखिए अफ्रीका महाद्वीप से गुजर रही हैं। ये आपका अंटार्कटिका हुआ है, दक्षिणी महासागर, ये आर्कटिक महासागर, ये आपका यूराल पर्वत है, यूरोप हो गया, ये यहाँ पर आपका भूमध्य रेखा है, ये एशिया है। तो याद रखिए कर्क रेखा आपकी भारत से भी गुजरती है और एशिया से भी, ठीक है। एशिया से गुजरेगी तो भारत से, ठीक है। अब बात करते हैं अभी उत्तरी अमेरिका के बारे में। विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है आपका उत्तरी अमेरिका। यह दक्षिणी अमेरिका से एक सक्रिय स्थल से जुड़ा है जिसे हम लोग पनामा जलसंधि कहते हैं। यह महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी एवं पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। यह महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा हुआ है। क्या आप इन महासागरों के नाम बता सकते हैं? यह है आपका स्थल स्थल जलसंधि, ये उत्तरी अमेरिका हो गया, ये दक्षिणी अमेरिका हो गया। स्थल जलसंधि स्थल का एक सकरा भाग होता है जो दो बड़े स्थलीय भागों को एक दूसरे से जोड़ता है। जलसंधि पानी का सकरा भाग होता है। जलसंधि पानी का सकरा भाग होता है जो दो बड़े जल राशि जैसे समुद्र समुद्रों तथा महासागरों को एक दूसरे से जोड़ता है। भारत है, देखिए आपका श्रीलंका है, ये आपकी जल संधि है। दक्षिणी अमेरिका अधिकांश भाग दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है इसका। इसके पूर्व एवं पश्चिम में कौन से पूर्व और पश्चिम में आपका इस तरफ आपका प्रशांत महासागर है, इस पर अटलांटिक महासागर है, ठीक है। देख लीजिए एक बार, ये आपका प्रशांत महासागर है, ये आपका अटलांटिक महासागर है, दक्षिणी महासागर मतलब इसे अटलांटिक, उत्तरी अटलांटिक, दक्षिणी अटलांटिक कहते हैं।
विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज इसके उत्तर से दक्षिण की ओर फैली हुई है। दक्षिण अमेरिका में दक्षिण अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन बहती है। ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है जो कि पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। यही यह चारों तरफ से महासागर तथा समुद्रों से घिरा है। इसे द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। अंटार्कटिका अंटार्कटिका एक बहुत बड़ा महाद्वीप है जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। चूंकि यह दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र में स्थित है, इसलिए यह हमेशा मोटी बर्फ की परतों से ढका हुआ रहता है। यहाँ किसी भी प्रकार का स्थायी मानव निवास नहीं है। बहुत से देशों के शोध केंद्र यहाँ स्थित हैं। भारत के भी शोध संस्थान यहाँ हैं। इनके नाम है मैत्री और दक्षिणी गंगोत्री। ठीक है, फिर बात करते हैं हम लोग जलमंडल। किसकी? जलमंडल। ये महासागर हो गए आपके, ये पीने योग्य पानी हो गया है। ठीक है, कितना है पीने योग्य पानी? यह है जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत। हिम चादरों तथा भूमि भूगर्भ में संचित जल कितना है? दो दशमलव सैंतालीस प्रतिशत। अब देखिए कितना पानी मात्र हमारे पास पीने के लिए जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत पीने योग्य है। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग जल तथा उनतीस प्रतिशत भाग स्थल है। जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। इसमें महासागर एवं नदियां, झीलें, हिमनदियां, भूमिगत जल तथा वायुमंडल की जलवाष्प सम्मिलित हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का संतानवे प्रतिशत से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है। वह इतना अधिक खारा होता है कि मानव के उपयोग में नहीं आ सकता है। शेष जल का उपयोग बहुत बड़ा भाग बर्फ की परतों एवं हिमानियों तथा भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है। जल का बहुत कम भाग अलवण जल के रूप में पाया जाता है जो मनुष्य के इस्तेमाल में आता है। यही कारण है कि नीले ग्रह में रहने के बावजूद हम पानी की कमी को महसूस करते हैं, क्योंकि हमारे पास जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत मात्र पीने योग्य पानी है। अंटार्कटिका ये हो गया आपका, ये अफ्रीका हो गया, ऑस्ट्रेलिया, ये दक्षिणी अमेरिका हो गया, ये उत्तरी अमेरिका, ये यूरोप, ये आपका एशिया। ठीक है, अब बात करते हैं महासागर। किसके? महासागर के बारे में। महासागर महासागर जलमंडल के मुख्य भाग हैं, ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहता है। तरंगें, ज्वार भाटा तथा महासागरीय धाराएं महासागरीय जल की तीन मुख्य गतियां हैं। बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमशः पांच महासागर प्रमुख हैं। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर, आर्कटिक महासागर। ठीक है, याद रखना कौन सा प्रशांत सबसे बड़ा है, जो शांत होता है। अब आपसे भी इसकी तुलना की जा सकती है कि अगर आप बड़े हैं तो हमेशा शांत रहेंगे। ठीक है, प्रशांत जितना बड़ा जितना शांत। फिर आपका अटलांटिक, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर, आर्कटिक महासागर। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मैरियाना गर्त प्रशांत महासागर में स्थित है। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिणी अमेरिका उस इसके चारों ओर स्थित है। अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। यह अंग्रेजी भाषा के एस अक्षर के आकार का है। इसके पश्चिमी किनारों पर उत्तरी एवं दक्षिणी अमेरिका है तथा पूर्वी किनारों पर यूरोप एवं अफ्रीका है। अटलांटिक महासागर की तट रेखा बहुत अधिक दंतुरित है। यह अनियमित एवं दंतुरित तटरेखा प्राकृतिक पोताश्रयों एवं पतनों के लिए आदर्श स्थिति है। व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है अटलांटिक महासागर। हिंद महासागर ही एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर है, यानी भारत का नाम के नाम पर रखा गया है। यह महासागर लगभग त्रिभुजाकार है। इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका, पूर्व में ऑस्ट्रेलिया है हिंद महासागर के। ठीक है, दक्षिणी महासागर अटलांटिक महासागर अंटार्कटिका महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। दक्षिणी महासागर अंटार्कटिका महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। यह अंटार्कटिका महाद्वीप के से उत्तर की ओर साठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक फैला है। आर्कटिक महासागर उत्तरी ध्रुव वृत्त में स्थित है तथा यह उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला है। यह प्रशांत महासागर से छिछले जल वाले एक सक्रिय भाग से जुड़ा है जिसे बेरिंग जल संधि के नाम से जाना जाता है। यह उत्तरी अमेरिका के उत्तरी तट तटों तथा यूरेशिया से घिरा हुआ है। ये आपका जो मंडल है, ये समताप मंडल है, ये मंद मंडल हो गया, ये आपका आयन मंडल हो गया और वायुमंडल।
वायुमंडल, हमारी पृथ्वी चारों ओर से गैसों की एक परत से घिरी हुई है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? वायुमंडल। वायु की यह पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण एक अटूट भाग है। यह हमें यह हमें ऐसी वायु प्रदान करती है जिससे हम लोग सांस लेते हैं। यह वायुमंडल वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की कुछ हानिकारक गैसों से, हानिकारक किरणों से बचाता है। वायुमंडल सोलह हजार सॉरी वायुमंडल एक हजार छह सौ किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। वायुमंडल हमारा सोलह सौ किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। वायुमंडल को उसके घटकों, तापमान तथा अन्य के आधार पर पांच परतों में बांटा जाता है। इन परतों को पृथ्वी की सतह से ऊपर शुरू करते हुए झोमंडल झोमंडल, फिर है आपका समताप मंडल, मध्यमंडल, आयन मंडल और वायुमंडल कहा जाता है। वायुमंडल मुख्यतः ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का बना हुआ है, जो कि साफ तथा शुष्क हवा का निन्यानवे प्रतिशत भाग है। आयन के अनुसार नाइट्रोजन अठहत्तर प्रतिशत, ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत, दूसरी गैसें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन इत्यादि की मात्रा एक प्रतिशत। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। कार्बन डाइऑक्साइड यह भी बहुत कम मात्रा में है, लेकिन यह पृथ्वी के द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित करती है। कौन? कार्बन डाइऑक्साइड, जिससे पृथ्वी गर्म रहती है। यह पौधों की वृद्धि के लिए भी आवश्यक होती है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड। ऊंचाई के साथ वायुमंडल के घनत्व में भिन्नता आती है। यह घनत्व समुद्री तल पर सबसे अधिक होता है तथा जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं यह तेजी के साथ घटता जाता है। आप जानते हैं कि पहाड़ों पर पर्वतारोहियों को हवा के घनत्व में कमी होने के कारण सांस लेने में कठिनाई होती है। ऊंचाई पर सांस लेने के लिए उन्हें अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाना पड़ता है। जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं तापमान भी घटता जाता है। वायुमंडल पृथ्वी पर दबाव डालता है। यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग अलग होता है। कुछ क्षेत्रों में हमें अधिक ताप महसूस होता है, जबकि कुछ क्षेत्रों में हमें कम। वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। वायु जो आपकी है ये उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। जहां उच्च दाब होगा उसकी तरफ से निम्न, जिस तरफ वायु दाब होगा उस तरफ बह, बहेगी। गतिशील वायु को पवन कहते हैं। गतिशील जो वायु होती है उसे पवन कहते हैं। ये आपका जलमंडल, स्थलमंडल और ये आपका वायुमंडल। ठीक है, बात करते हैं जीवमंडल के बारे में। किसके? जीवमंडल। जीवमंडल स्थल, जल तथा हवा के बीच का एक सीमित भाग है। यह वह भाग है जहाँ जीवन मौजूद है। यहाँ जीवों की बहुत सी प्रजातियां हैं जो कि सूक्ष्म जीवों तथा बैक्टीरिया बैक्टीरिया से लेकर बड़े स्तनधारियों के आकार में पाई जाती हैं। मनुष्य सहित सभी प्राणी जीवित रहने के लिए एक दूसरे से तथा जीवमंडल जीवमंडल से जुड़े होते हैं। जीवमंडल के प्राणियों को मुख्यतः दो भागों, जंतु जगत और फिर पादप जगत में विभक्त किया गया है। पृथ्वी के ये तीनों परिमंडल आपस में पारस्परिक क्रिया क्रिया करते हैं तथा एक दूसरे को किसी न किसी रूप में प्रभावित करते हैं। उदाहरण के लिए लकड़ी तथा खेती के लिए वनों को काटा जाना, तो इस काटा जाए तो इससे ढलुआ भाग पर मिट्टी का कटाव तेजी से हो, होने लगता है। इसी प्रकार प्राकृतिक आपदाएं जैसे कि भूकंप से पृथ्वी की सतह में परिवर्तन हो जाता है। हाल ही में सुनामी के कारण अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह का कुछ भाग पानी में डूब गया। झीलों तथा नदियों में दूषित पदार्थों के प्रभावित प्रवाहित होने से उनका जल मानव को इस्तेमाल के लायक नहीं रह जाता है। यह जल दूसरे जीवों को भी नुकसान पहुंचाता है। उद्योग, तापीय विद्युत संयंत्रों तथा गाड़ियों का उत्सर्जित पदार्थ वायु को प्रदूषित करता है। कार्बन डाइऑक्साइड वायु का एक महत्वपूर्ण घटक है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में वृद्धि के कारण पृथ्वी के तापमान में वृद्धि हो सक हो रही है। इसे भूमंडलीय तापन कहा जाता है। इसलिए भूमंडल, वायुमंडल तथा जलमंडल के बीच की प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखने के लिए पृथ्वी के संसाधनों के सीमित उपयोग को की आवश्यकता होती है। ठीक, इस चैप्टर से संबंधित आपके जितने भी अभ्यास प्रश्न हैं इन्हें देख लेना। ठीक है, इसमें ज़्यादा कुछ समझाने लायक भी नहीं है, बहुत ही सरल शब्दों में लिखी गई है, जिससे अगर हम एक दो बार पढ़ें तो आराम से समझ में आ जाए। ये तो आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ली गई है ना, कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और नौ से जो बारह तक की बुक्स हैं आपकी, उन्हें थोड़ा मन से पढ़ना पड़ेगा दिमाग लगाकर, क्योंकि उन्हीं मेन हमारे लिए वही हैं, नौ से बारह। ठीक, ये तो केवल हमारा बेस क्लियर करने के लिए, मजबूत करने के लिए सलाह दी जाती है पढ़ने की। ठीक है, तो ये था आपका पांचवा चैप्टर। आगे हम लोग देखेंगे पृथ्वी के प्रमुख मरुस्थल, पृथ्वी के प्रमुख स्थल और रूप। ठीक है, पृथ्वी के प्रमुख स्थल।